दोस्तों तो मैं अपने पाइचार्म के ऊपर आ चुका हूँ और जैसा कि हम एक ऑब्जेक्ट यूज़ करते आए हैं अभी तक, वैसे ही मैंने एक ऑब्जेक्ट बना लिया है, ठीक है। अब मैं इस ऑब्जेक्ट से जो है अपना डेटा फ्रेम बनाने जा रहा हूँ। तो D F is equals to P D dot data frame और मैं ओ बी जे को पास कर दूँगा, ठीक है। ओ बी जे को मैंने यहाँ पास कर दिया है, ओके। अब मैं प्रिंट करा लेता हूँ डी एफ को, क्विकली इसको रन करता हूँ तो आप देख लीजिए किस तरीके से जो हमारा डेटा फ्रेम बना है। अब हम इसको पिवट यूज़ करके हमारे को एक जो है डेटा फ्रेम नया रिशेप करके बनाना है। तो मैं यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट ले रहा हूँ पी वी डॉट, अब मेरा जो डेटा फ्रेम है वो डी एफ है डॉट हमारा पिवट का जो होता है वो होता है पी आई वी ओ टी। और मैंने आपको बताया कि यहाँ पे तीन चीज़ें हम पास करते हैं, इंडेक्स, कॉलम्स और वैल्यूज़। तो इंडेक्स में मैं ले रहा हूँ यार, बेसिकली मैं यहाँ पर ये देखना चाह रहा हूँ कि किस खिलाड़ी ने कौन सी लोकेशन पे कितने रन बनाए, ठीक है। तो मैं उस चीज़ का डेटा फ्रेम यहाँ पर बनाने जा रहा हूँ। तो index is equals to, index मेरे को क्या चाहिए, नेम चाहिए, राइट। तो मैं नेम पास कर देता हूँ। कॉलम्स में मेरे को ऊपर की तरफ क्या चाहिए, लोकेशन चाहिए। तो मैं क्या कर रहा हूँ, हर खिलाड़ी ने कितनी लोकेशन पे कितने रन बनाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कॉलम्स इज इक्वल्स टू, मैं यहाँ पर ले लेता हूँ लेट से लोकेशन, ठीक है। लोकेशन कॉमा वैल्यूज़ में मेरे को क्या देखना है, रन्स देखने हैं। तो मैं यहाँ पर रन्स जो है हमारा कॉलम वो पास कर देता हूँ। अब मैंने क्या कर रहा हूँ, प्रिंट करवाता हूँ पीवी को, देखते हैं किस तरीके से रिशेप हुआ। बेसिकली करा क्या मैंने, एक ऑब्जेक्ट लिया, उसे डेटा फ्रेम बनाया, डेटा फ्रेम से मैंने डॉट पिवट का यूज़ करके तीन वैल्यूज़ पास करी हैं। Based on name and location I want to find out which खिलाड़ी ने कितने रन बनाए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर इंडेक्स में नेम पास कर दिया क्योंकि मेरे को नेम ऐसे चाहिए, लोकेशन मेरे को ऐसे चाहिए, तो मैंने उसको कॉलम्स में पास कर दिया और वैल्यूज़ के ऊपर मेरे को जो ये ऑपरेशन परफॉर्म करना है वो मैंने वैल्यूज़ के अंदर पास कर दिया और मैंने प्रिंट कराया पीवी। अब मैं इसको रन करा रहा हूँ तो देखते हैं किस तरीके से बना। देखो लोकेशन जो मैंने यहाँ पर पास करी कॉलम्स के अंदर वो कुछ इस तरीके से आ गई ऊपर की तरफ, हेडर की तरफ, जो कि ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इंडिया ये आ गई, ठीक है। उसके बाद मैंने इंडेक्स में नेम पास किया तो जितने भी खिलाड़ी थे उनका नेम यहाँ आ गया। चार इसलिए आ रहा है क्योंकि सचिन दो बार रिपीट हो रहा है। अब वैल्यूज़ में मैंने रन दिया था, ठीक है। तो सचिन ने इंग्लैंड में कितने रन बनाए, बाईस रन बनाए। सचिन ने इंग्लैंड में कितने रन बनाए, बाईस रन बनाए, as simple as that. Sachin ने इंडिया में कितने रन बनाए, सचिन ने इंडिया में कितने रन बनाए, बारह रन बनाए, तो यहाँ पे बारह आ गया, ठीक है। युवराज ने न्यूजीलैंड में कितने रन बनाए, युवराज ने न्यूजीलैंड में सेवेंटी टू रन बनाए, तो यही तो हमारे को यहाँ मिल रहा है सेवेंटी टू। तो इस तरीके से जो हमने हमारा जो डेटा था कुछ इस तरीके से इसको हमने रिशेप करके इस तरीके से बना लिया ताकि हम विजुलाइज कर सके, मोर बेटर अंडरस्टैंडिंग मिल सके हमारे को कि हमारे को किस तरीके से जो है चीज़ों को देखना है।
अब आप देख रहे हो कि यार ये एन ए एन आ रहा है, राइट। तो मैं यहाँ पर डॉट फिल एन ए करके जो भी मैं वैल्यू पास करूँगा तो वो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देगा, ठीक है। तो मैं इसको खाली पास करता हूँ और रन कराने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं क्या होता है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जितनी भी एन ए एन वैल्यू आ रही थी वो रिप्लेस हो गई किससे, खाली वैल्यू से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम इस तरीके से फिल एन ए का यूज़ करके कोई बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी पास कर सकते हैं। मैं यहाँ पे हैश प्रिंट कराने की कोशिश करता हूँ तो देखो यहाँ पर हैश हैश आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से जो है हम फिल एन ए का यूज़ करके एन ए एन वैल्यूज़ को रिप्लेस कर सकते हैं बाय एनी डिफ़ॉल्ट वैल्यू, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये कर सकते हैं। अब आपने देखा कि यार ये तो वैल्यूज़ में हमने रन्स पास किया है, तो हमने बेसिकली वहाँ पर एक कंडीशन पास करी कि रन्स के ऊपर हमारे को जो है ज्वाइन चाहिए। अगर मैं इसको पास नहीं करता हूँ, इस कॉलम को यहाँ मैं पास नहीं करता हूँ, मैं मल्टीपल कॉलम्स को जो है आपके कॉल करवाना चाहता हूँ और उसके बेसिस पे मेरे को pivot फंक्शन जो है कॉल करवाना है, तो मैं वहाँ पर कुछ भी पास नहीं करूँगा, सिर्फ इंडेक्स और कॉलम पास करूँगा और रन करा के देखता हूँ कि देखते हैं क्या आता है। देखो तो यहाँ पर जो एज है भाई साहब उसका भी एक पूरा पूरा चार्ट आ गया है लोकेशन के बेसिस पे और एक पूरा पूरा रन्स का आ गया है। तो इस तरीके से जो है हम मल्टीपल कॉलम्स को ज्वाइन भी कर सकते हैं हमारे pivot का यूज़ करते हुए pandas के अंदर, और फिल एन ए का फंक्शन यूज़ करते हुए हम एन ए एन वैल्यूज़ को बाय डिफ़ॉल्ट रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, इसको नोट कर लो। चलिए दोस्तों, तो हम जो है अब pivot के बारे में हमने पढ़ लिया, pivot अंडरस्कोर टेबल के बारे में भी हम देख लेते हैं किस तरीके से जो है हम इसे यूज़ करते हैं। तो बेसिकली हम pivot अंडरस्कोर टेबल को इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि अगर हमारी जो वैल्यूज़ हैं वो डुप्लीकेट्स हैं, ठीक है, मतलब मल्टीपल वैल्यू जो है रिपीट हो रही हैं, या फिर हमारे को कोई एग्रीगेट फंक्शंस को जो है कॉल कराना है अपने रीशेपिंग ऑफ द डेटा करने के बाद, तो हम किसका यूज़ करते हैं, pivot अंडरस्कोर टेबल का, ठीक है। तो pivot अंडरस्कोर टेबल जो है वो आप यूज़ करेंगे when you have duplicate entries and you have to perform aggregate functions, as simple as that, ठीक है। तो हम यार यहाँ पर क्या करते हैं, एक एग्जांपल लेते हैं, import pandas as P D, ठीक है। उसके बाद मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ जिसके अंदर जो मैं वैल्यूज़ डालूंगा किसकी, लेट से हम कोई इन्विजिलेटर है उसको हमारे को पैसे देने हैं, ठीक है, इन्विजिलेटर है उसको हमारे को पैसे देने हैं, तो वो हम जो है वो स्टोर करेंगे। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ एक्स वन, एक्स टू और हम ले लेते हैं एक्स थ्री ले लेते हैं ना, ठीक है, एक्स थ्री। और फिर क्योंकि मैंने बोला कि हमारे को मल्टीपल रिपीटेड वैल्यूज़ चाहिए तो मैं यहाँ पर एक्स टू को ही वापस रिपीट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं एक्स वन को वापस रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे इन्विजिलेटर्स के नाम हो गए कुछ। उसके बाद जो है हम अमाउंट भी एक डिक्लेयर कर देते हैं, लेट से अमाउंट दे देते हैं पाँच सौ, पाँच सौ पचास, दो सौ, चार सौ, जो भी है, ठीक है। तो इस तरीके से जो मैंने एक ऑब्जेक्ट बना लिया है। अब मैं इस ऑब्जेक्ट को एक डेटा फ्रेम के अंदर डाल रहा हूँ, P D dot P D dot data frame data P D dot data frame डी बड़ा आता है, मैंने आपको दस बार बताया है और वही गलती मैं कर रहा हूँ। तो P D dot data frame object को मैं यहाँ पास कर रहा हूँ तो हमारा एक जो है डेटा फ्रेम तैयार हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। अब मैं एक पिवट का एक और ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं क्या करूँगा, D F dot pivot underscore table का यूज़ करते हुए मैं एक टेबल का रिशेपिंग करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखो यार कितनी सारी Values पास कर सकते हैं, हम Values पास कर सकते हैं। सबसे पहले हमारे को डेटा फ्रेम पास करना है जिसके अंदर हमारे को जो pivot अंडरस्कोर टेबल लगाना है। उसके बाद हमारे को Values पास कर सकते हैं, Values इज इक्वल्स टू करके जिन Values के, जिन कॉलम्स के ऊपर हमारे को जो है एग्रीगेट फंक्शन का यूज़ करना है वो हम एक एरे के अंदर पास कर सकते हैं। इन डेप्थ हम नहीं करेंगे क्योंकि ज़्यादा मतलब इतना भी ज़्यादा आपको काम का नहीं है ये। फिर हम इंडेक्स कॉलम्स उसी तरीके से पास करते हैं जिस तरीके से हम pivot के अंदर पास करते हैं। अब हम यहाँ पर एग्रीगेट फंक्शन भी पास कर सकते हैं, जैसे कि आपका सम, मीन, मोड, मीडियन हो गया, ठीक है। फिल अंडरस्कोर वैल्यू का हम तब यूज़ करते हैं जब कोई वैल्यू हमारी खाली है और उस हमारे को डिफ़ॉल्ट वैल्यू डालनी है, तो फिल अंडरस्कोर वैल्यू का भी हम यूज़ कर सकते हैं। ड्रॉप एन का मतलब होता है कि जो खाली वैल्यूज़ है अगर आप उसको ड्रॉप करनी है तो आप उसको ट्रू फॉल्स में दे सकते हो, बाय डिफ़ॉल्ट ट्रू होती है, ठीक है। और मार्जिन अंडरस्कोर नेम भी आपका सॉर्टिंग के ही काम आता है, ठीक है। तो हमारे को इतना डेप्थ में नहीं जाना है, हमारे को सिर्फ यहाँ पर डेटा फ्रेम जो है वो पास कर देना है। उसके बाद हमारे को इंडेक्स पास कर देना है कि किस इंडेक्स के ऊपर मेरे को जो है अपना फंक्शन परफॉर्म करना है। तो मेरे को यहाँ पर इन्विजिलेटर के ऊपर जो है परफॉर्म करना है, इन्विजिलेटर, इन्विजिलेटर के ऊपर इन्विजिलेटर कॉलम है जिसके अंदर मेरे को एक फंक्शन पास करना है, तो मैं एग्रीगेट फंक्शन का यहाँ यूज़ कर लेता हूँ और मैं इसके अंदर क्या करता हूँ, सम ले लेता हूँ। बेसिकली मैं कर क्या रहा हूँ, मैं यहाँ पर कैलकुलेट कर रहा हूँ कि मेरे को किसको कितना अमाउंट पे करना है, ठीक है। तो एक्स वन आप देख सकते हो कि 500 है, एक्स वन आप देख सकते हो कि 100 है। तो मैंने यहाँ पे एग्रीगेट फंक्शन पास कर दिया, यानी कि 500 प्लस 100 हो जाना चाहिए, 600 मेरे को रिटर्न में मिल जाना चाहिए कि मेरे को एक्स वन को कितना अमाउंट पे करना है, 600 अमाउंट पे करना है, ठीक है। एक्स टू को मेरे को कितना अमाउंट पे करना है, 550 प्लस 300, यानी कि आपका साढ़े आठ सौ रुपये कुछ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, प्रिंट करवा लेता हूँ किसको, मेरे पीवी को। तो देखते हैं किस तरीके से जो है ये काम करता है। मैंने यहाँ रन कर दिया तो देखो एक्स वन पाँच सौ, एक्स टू पाँच सौ पचास, तो इस तरीके से जो हमारा डी एफ था वो बन चुका था। उसके बाद मैंने क्या किया, इन्विजिलेटर को और अमाउंट को मैंने क्या किया है, यहाँ पर रिशेपिंग कराया है pivot अंडरस्कोर टेबल से। तो इन्विजिलेटर अगर मेरे जितने भी यूनिक इन्विजिलेटर होंगे, ठीक है, तो X one, X two, X three invigilator मेरे ऐसे हैं जो यूनिक हैं। अब इसने देखा कि यार एक्स वन जो है वो कहाँ कहाँ पड़ा है, 500 पे और 100 पे, तो उसने अमाउंट दे दिया प्लस करके, क्योंकि अपने aggregate function equals to plus किया है, सम किया है, राइट। तो इस तरीके से जो है एक्स टू का कितना हो गया, साढ़े आठ सौ अपन ने काउंट किया ही था, एक्स थ्री का इसने ले लिया 200। तो इस तरीके से जो है हम एग्रीगेट फंक्शंस का यूज़ कर सकते हैं डुप्लीकेट Values के ऊपर, जो कि हमारे pivot में नहीं हम कर सकते हैं। तो ये बात हो गई यार pivot और pivot अंडरस्कोर टेबल की। इन डेप्थ था ये पूरा सेशन जो था। और आ, कोई भी डाउट हो तो यार कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, और अगर वीडियो लाइक करना हो तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन पे बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पे हम कुछ ऐसे ही और कंसेप्ट्स की बात करेंगे। Till then bye bye, take care, stay home, stay safe, bye bye.